पेले डिफेंट कर दिया है बताया था आपको कि अधा टो गुल और एट्राक्ट बॉंडेड इलेट्रॉंड या पिसीरड पेर अफ लेक्ट्रॉंड तो अगुआ इसकाल्ड इलेक्ट्रो नेगेटिविटी तो मैंने बताया था कि अलॉंग ता प्रियर जाने से साईट निए निए अधिडियों होता है तो सबसे ज्यादा इलेक्रो नेगेटीव ऐलिमेंट जो है वह हालो जंस का था अपने रिस्पैक्टिव पीरियड में तो अगर गृप वां ग्रूप टू थार्टिन फॉर्टिन सब करें गृप थार्टिंग का गृप टू से तो अभ्यासर कि ग्रूप 13 जो होगा हूँ ज्यादा एनेक्ट्रों नेटीव होगा दनाट आप अलकलाइन नाथ मेटल तो लिखेंगे कि दो एलेमेंट्स आफ दा एलेमेंट्स आफ ग्रूप 13 आफ मोर एलेक्ट्रों निगेटिव दान दाफ आफ एलेमेंट्स आफ ग्रूप टू यहीं है अलकलाइन अर्थ मेटल्स बात करें डांदा ग्रूप भारियसं देखें कि इन मुविंग दो में दून दाजूप 13 युग भा यु एलेक्ट्रों जिए कि दिए ठील इंट इंट कि एस इसाइ फिक इस इसाइ फिर फिसे एस टी दिए हिस इसाइ इा इस पर आव और टू ए इन अ but on moving from but on moving from aluminium to therium the value of electronegativity increases like this is due to this is due to more poor selling effects of D and F so this is called omega, alsoifica through the main product of the free volume and the following the other one is Traflinger elements and the electrician the other one is Traflinger elements and Electro Negativity देखिए बारों से अलमुनियम के तरफ गटा लेकिन गैलियम इंजियम और थैलियम की उराइट इसमें डी और एफ लेकों पाट सेट कने लगता है तो इसका ट्रेलिंग इसाथ पूर तो निप्रियर क्या जादा मिंसे लेकों को पे तरफ जाना छीचेगा इससे लिए घटने के जगा पे यहां इंजिस कर गया स्वाइट अब बात करते हम लों में एक फूर्थ इस प्रो पॉज्डेटिव और मेटालिक चालेट नहीं बताय कर दोल्क चाहरेक्टर पाता है कि अनुद्य को बोलते हैं एलेक्ट्रो कॉज्यों कि आधि रिए पाद होता है तारीक चोटा होने से मीटियर्थ जो इलेक्ट्रों को ठैक्टी हेल करेगा दिरीज चोडने वाला नहीं है इसे लिए मेटालिक प्रो घट जाता है लिकिंग लुप जल्डा ग्रुक जया थो अक्त के दाविक तो भाउनिक रधा है अडियसर charged गया और अग्लोर अटा युक्त का बड़ जाता है अब बात किसे बात किसे ज्यादा युट्रिक्प अग्रा आलेत्स पॉसद्टिव्स बात किसे स्थी सिग्यम अब करने है तो रख्येम उसके बाद ग्रूप् 2 तो ग्रूप 2 और ग्रूप 13 siamo couplesum करेंगे तो ग्रूप 13 पो हो向ो लाशे और फॉसके बाद ग्रूप 2 तो गुलें कि The अलिमेंक फो ग्रूप 形 अर ग्रूप नेंट्टेंगत तो पोसे तीव तो दो दन्यतक अल्डूप टो आप ग्रूप तो अगर हम दो डॉन्दा ग्रूप देखें इसके भारी असनल तो लिखेंगे की इन मूभिंग डॉन्दा ग्रूप थाटीन दो इलेक्ट्रो पॉजेट्टिव कारेक्टर तो आपतार ग्रूप इसcen स्थिकाश ॉजेट्टा ग्रूप एंटांग सउ-द्रकोग फ्रूप पासे सर्थ य्छ इच déjàगी ब्रjutर इंटे hy इस gün Southwest अव्य एंगें दिर्मेंड तो एंख द्रूप this can be explained this can be explained on the basis of standard reduction the aluminum each most electropositive element in standard reduction potential value m3 plus equals or m solid data इसका होता है माइनस 0.87 माइनस 1.66 इसका है माइनस 0.56 माइनस 0.34 प्लस 1.26 अब देख सकते हैं कि बारां से अड्मिन्यम की और जाने से आपको दिखा है कि आपका standard reduction potential घटा जितना कम standard reduction potential का value होगा वह उतना ज्यादा इलेक्ट्रो पॉस्टिक को कफिर देखिए गैलियम से इंडियम इंडियम स्थालियम जाने से slightly decrease कर जाता है और इसको लोग एक्स्पेंड करते हैं on the basis of standard reduction potential data के हिसाब से अब ही नट पेर इफक्ट के बारे में बता दिया हूं लिकिन इससे पहले बता जाते हैं अक्सट है Oxidation state Oxidation state को हम लोग explain कर सकते हैं कि किसी environment में कोई atom कितने electron का लास कर रहा है या gain कर रहा है मतब पर आइटम कितने electron का gain or loss हो रहा है इसको explain करते हैं हम लोग on the basis of oxidation numbers इस घटना को लों बोलते हैं एंबर की किसी element में पर एक atam पर एक Obsülirm का लाज हो रहा है या किद लस्य हिंज हो रहा है इसे हम लोग करते है आप सीलेशन नमबर तो आप देख सकते हैं कि गृत 13 के जितने भी elements हैभितों सब का एक्षा है लेकिन दूट प्लस वन ऑक्सिदेशन श्टेट भी सो करता है। मैंने कल आपको एक्स्पेंड किया था। आप देख सकते हैं कल की वीडियो में मैंने बताया था इनट पेर एफक्त के बारे में। तो लिखते हैं कि the elements of group 13 exhibit plus 1 and plus 3 oxidation state. लिखेंगे कि plus 3 is the most common oxidation state 4, 4, 4, all the elements of group 13. तो बोले हम लोग कि the elements of group 13 exhibit करता है plus 1 and plus 3 oxidation state जिसमें plus 3 जो है वो most common oxidation state होता है for all the elements of group 13 एक तरफ ले ले लेते हैं हम लोग elements और एक तरफ ले लेते हैं हम लोग elements और एक तरफ ले लेते हैं उसका प्लस 3 यह भी प्लस 3 लेकिन इनट के कारण यह सो करेगा plus 1 plus 3 plus 1 plus 3 क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जर बॉर्ण का electronic configuration हम लोग देखे हैं तो इसको लिख सकते हैं हम लोग कि 1s2, 2s2 और 2p1 मैंने बताया था कि peak electron को s तो strongly sealed कर देता है तो हम लोग देख सकते हैं कि दोनों मिलके यह सो क्या तो प्लस थी इसका भी आज़ी ज़र 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1 यहां भी देख सकते हैं कि s electron जो है inner s electron वो अपके peak electron को strongly sealed कर सकता है लेकिन यहां देखे अगर gallium का तो लिखेंगे ar argon, 3d10, 4s2, 4p1 यहां पे अगर देखे हम कि peak electron को तो s sealed कर सकता है लेकिन d electron का, d orbital का selding effect पूर होता है मैंने बता रहा था कि s, p, d, f इस direction में जाने से selding effect जो है वो decrease कर जाता, selding effect decrease कर जाता है क्यों? क्योंकि s electron जो है, s orbital electron निक्रों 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 के सबसे ज्यादा नज्दीक है सबसे ज्यादा nuclear attraction है उससे दूर p, उससे ज्यादा दूर d, सबसे ज्यादा दूर f और f जो है, वो diffused होता है, तो सबसे पूर silding effect इसका उसके बाद इसका और यह दोमों का silding effect अच्छा-खासा होता है बहुत ज्यादा होता है तो यहाँ पर उन्हों देखें कि टीक electron को तो s silding कर सकता है लेकिन s के electron को d, d वाले जो electron है वो silding नहीं कर पाते हैं तो nuclear attraction के कारण यहाँ पर s electron bonding पाटिसिपेट नहीं करना चाहता है तो इसलिए यह सो करता है प्लस 1 b, प्लस 3 b लेकिन इंडियम का बात करें तो यह हो जाया क्रिप्टन, 4d10, 5s2, 5p1 3 के electron को s orbital electron silding कर सकते है strongly लेकिन फिर से यहाँ पर s के electron को d, s के electron को d, s के electron को d और बाटल के electron वो silding नहीं कर पाता है तो फिर से यहाँ पर क्या होता है कि यह participate करना नहीं चाहता है इसका electron तो यह भी सोग करता है वन भी रेली सोग करता है लेकिन अगर हम बात करें थैलियम का तो most stable इसका हो जाएगा प्लस वन क्यों क्योंकि यहां देखिए जनान, 4f14, 5d10, 6s2, 6p1 6p1, b के electron को तो s electron strongly sealed करता है लेकिन s के neutron को f और d के और battle के neutron sealed नहीं कर पाते हैं इसलिए तो थैलियम है वो प्लस वन में जादा stable होता है हम लोग बात करते हैं कि stability of stability of plus one oxidation state increases from gallium to thallium क्यों? तो due to inert pair effect और feature define कर दे inert pair effect को कि the reluctance or inertness मतलब निश्क्रिय है अक्रिय है भाल लना नहीं चाहता है the reluctance of s, valence s electron to participate in bonding is called inert pair effect the reluctance of valence s electrons to participate in bonding is called inert pair effect तो मैंने बताया था कि ग्रुप थागिन का valence cell का electronic configuration होता है ls2 n31 जिसका ये electron participate नहीं किया तो उन्हों बात करेंगे gallium, indium और thallium में इधर जाने से क्या होगा कि stability of plus one oxidation state increase कर जाएगा वाइल जबकी stability of plus three oxidation state decrease कर जाएगा q तो due to inert pair effect तो ये question है कि TLCL and TLCL3 में which one is more stable दोनों में ज्यादा stable कोन है क्या बोलते हैं आप लोग क्या होना चाहिए देखले तो oxidation number निकाल के इसका थैलियम का निकालना है तो यह होगे x इसका होता है minus one equal to zero तो x equal to plus one यह होगे x minus one into three equal to zero x minus three zero तो x equal to plus three तो देख लिए आप TLCL thallium fluoride is more stable than thallium trichloride यह रिजमन question है पुछ सकता है कि why thallium fluoride is more stable than thallium trichloride तो we can say कि due to inert pair effect अब कोई बच्चा पुछेगा कि बताए एक example सर कि plus one plus three में कुछ-कुछ example बताएं तो देखे थैलियम का तो मैंने बता दिया plus one लेकिन देखे और भी i and two o indium oxide तो इसका देखे लिए oxidation number two x minus two zero तो two x is equal to plus two so that is x is equal to plus one इसी टाइब का आप देख सकते है g a two o यहा भी देखे लिजे two x minus two zero तो two x minus two zero तो two x equal to two यहां पर लिख सकते है plus two x square two यहां भी हो गया plus one फिर देखे लिजे आप g a two o three निकल देखे लिजे oxidation number two x oxygen का एक का minus two तो three है तो zero तो two x minus six zero तो आप यहां पर देख सकते हैं x is equal to plus three tl2 o thallium oxide two x minus two zero two x plus two तो x is equal to plus one फिर आप देख सकते हैं tl2 o three two x minus two into three equal to zero तो two x minus six zero तो x is equal to plus three आप देख सकते हैं कि प्लस one भी सो कर सकता है प्लस तीन भी सो कर सकता है ठीक है और भी देखना है अब देख सकते हैं b2 o three two x minus two into three zero तो two x minus six zero तो x is equal to plus three और भी देख सकते हैं आप bcl3 x minus one गुना three zero x minus three zero तो x is equal to plus three तो मैंने बताया था कि जो most common oxidation state है गुरूप 13 का वह होता है plus three लेकिन due to inert effect यह plus one भी सो करता है और inert effect को मैंने define कर दिया है कि the reluctance or inertness of balance is electrons to participate in bonding is called inert pair effect मैंना को बदाया थालियम में कि जो p के electron है उसको s वाले electron strongly sealed करते हैं लेकिन s के electron को nuclear attraction से बचा नहीं पाता है f और d orbital का electron इसलिए यह s का electron unpair नहीं होता है और bonding को participate करने नहीं देता है तो यह एक ही electron बचा तो इसलिए यह थालियम जो है वो प्लस वान भी ज्यादा स्टेबर होगा दैन देट आप प्लस थ्री से अब बात करते हम लोग यह देखे इन केमिकल रियाक्टिवीटी और सबसे पहला होगा रियाक्टिवीटी ट्वार्स अक्सीजन गोलते हैं के अलमेंट्स अफ ग्रूप थाटें रियाक्ट्स वीट अक्सीजन अट बेरी हाई आए टमप्रेचर तू फॉर्म ट्राइब आपसाइड्स आफ टाइप एम्टू ओ फ्री एम्टू ओ टू यह बना दिया एम्टू ओ फिरी जो इसको श्ट्राउंग्ली इस की हैं तो गालुफ करेंगे यहां पर यहां पर लगा जते हैं दो और यहां पर लगा जते हैं फेल कुंधए उअ धैसिmy to the pen for assessments in बना देगी 2L2O3 यह था इसका केरिमेंट पर ब्रूप ठाटी जो है वो यह आप्ट करता आपके साथ है भरी हाइट अंपरे चलो बनाता है इसका है अपसाइट कुन साथ है यहां पर देख सकते हम लोग इंबराबर बारान अलुमिनियाम इंडियाम एंडियाम और हैलियों बोलेंगे कि हैलियूं बिसाइड फार्मीज टी एल्टो ओट्री अल्सों फॉर्म इसका है तीएल्टो ओ द्यूटू इनट प्रेयर के साथ जो फैल्यों जो है वो सिफ टीएल्टो फ्री नहीं बनाता है यह का टापका अपसाड बनाता है टीएल्टो टाइप का है जो कि देख लिए लिगा कि टीएल्टो ओ अफिरेसर नंबर टू है एक माइनस टूज जी यह टापक्तर दिखाता है लिखते हैं कि बरॉन इस अंडियाक्टिव इन बरॉन ए अंडियाक्टिव प्रॉस ऑस्थी तूर्स आपसीजन ट्वारपसीजन इस is the line fun but in amorphous form amorphous form it reacts with or to at high temperature at high temperature to form trioxide B2O3 means 4B plus 3O2 यह बनाया 2B2O3 नेक्स्ट बात करते हैं लोग सेकेंड रियाक्टिवीटी ट्वाट्स अलकलीस लेक्टे हैं कि बारान अल्यूमीनियाम गैलियाम रियाट्स बॉर्च्वित अलकलीस ब्रत इंडियाम अफैलियाम अल्यूमीनियाम बॉर्च्वार अल्यूमीनियूमीनियुक्श रियाक्षन है रियाक्षन देखिये यहां पे अगर बात करें बारान प्लस ह्टु ओ तो यह बनाएगा sorry, baron plus NaOH तो यह बनाएगा Na3, Bo3 नाम है इसका sodium borate और यह release करेगा dihydrogen gas. अब balance कर दीजे इसको, यहां पर लिए ले ले लेते हैं, यहां पर sodium 6, hydrogen 6 हो गया तो यह release किए 3H2. अगर हम दो देखें कि और भी एक रियाक्षन है कि 2m 2m प्लस 2naoh प्लस 2h2o तब यह बनाएगा 2namo2 प्लस h2 और यहाँ पे भी लेनेगा लोग 3h2 यहाँ पे m बराबर हो गया या बारान या फिर अल्यूमीनियो जैसे देख लिए कि 2al प्लस 2naoh प्लस 2h2o इसको हीट कर दें तो यह बनाएगा 2naalo2 प्लस 2 3h2 इसका नाम हो गया sodium अल्यूमीनेट आप यहाँ पे लेख सकते हैं अल्यूमीनियम के जगा बारान भी एक और इसका रियाक्शन है लिख सकते हैं लोग कि 2m प्लस 2naoh प्लस यह 6h2o तब यह बनाएगा 3h2 तो यहाँ पे हम लोग ले लते हैं 2h2 देख लिए बैलनस है यहाँ पे हो गया sodium दो तो यहाँ भी दो लेना होगा तो यह बनाएगा इसका जैसे जांपर ले लें हम लोग यहाँ पे जगा पे ले सकते हैं एलुमिनियम और गैलियम जैसे में अगर लुक देख लिए पर इसको बैलनस देख लिए बैलनस यह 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 हो गया M तो यह हो गया 2m तो hydrogen यह oxygen ओगया 4 दो ना 8 तो यह हो गया 2 तो यहां पर लेना होगा छे छे दूना आठ आप हैड्रोजन होगा दो आछे दूना बारा बारा और चार बारा दो चौदा हो गया तो चौदा अच्छे चौदा है यह बैलेंस है जैसे आप लेजिए एक जांपल की 2AL प्लस टू एने ओएच प्लस सिक्स एच्टू ओ तो इसको बड़ा करके लिखते हैं जैसे इसमें हम लीक हैं कि 2AL प्लस टू एने ओएच प्लस सिक्स एच्टू ओ क्या बनाएगा यह तू एने यह बनाया एल ओएच का हॉल फूर प्लस थी एच्टू यह एक हम लोग देखें तो एनाइनिक कंप्लेक्स कंपॉंड है क्टानिक नहीं यह एने निकलेगा तो यहां तुम लोग एक माइनस चाहिज देते हैं और इसका नाम निखते हैं इसका नाम है सो्डियूम ट्रह ऑफ यू मीनीटो利 मीमशन ने कर्या तो यह आप नाम इसका है sodium tetrahydroxosaluminate 3, अगर माल लिए है कि यहाँ पर गैलियूम ने रेते हैं कि 2NA, GA, OH का whole 4, plus 3H2, तो इसका नाम हो जाता sodium tetrahydroxosal, ठीक है, खसे space देना है आपे, sodium tetrahydroxosaluminate 3, नेक्ष्ट बात करते हैं, थर्ड, रियाक्टिवीटी त्वार्ट्स, रियाक्टिवीटी त्वार्ट्स, मेडल्स, देखते हैं, कि बारान, combines with metals on heating to form, क्या बनाएगा, metal borhytes to form borhytes, other elements of group 13, do not combine with metals, this so, यह दर्षाता है, कि जो boral है, वो metals से combine कर सकता है, और दुसरा जो element हो, metal से combine नहीं करता है, यह सो करता है, non-metallic character of boron, this so, non-metallic character of boron, यह अक्षन के आवड़ा हो, कि mg प्लस boron, heat कर दें, तो यह बनाएगा, mg3b2, क्या नाया, mg3b2, नाम क्या चीज़ है इसका, तो नाम है, magnesium borite, balance करेंगे, यहाँ पर लेने में तीन, यहाँ पर लेने में तो, अब हम नेश्ट क्लास में बात करेंगे, reactivity towards, hylogen, reactivity towards, non-metalls, etc. बोला दीकी, next class में हम लोग पढ़ेंगे, reactivity towards, reactivity towards, water, दूसरा, reactivity towards, acids और, reactivity towards, acid हो गया, water हो गया, non-metalls देखेंगे, हम लोग अच्छा मेटल्स देखे थे, तो हो जाएगा, तीन के बारे हम चर्चा कर लिए, कि reactivity towards, oxygen, reactivity towards, alkalis, और reactivity towards, metals, तो यह आपका हो जाएगा, fourth point, यह हो जाएगा, fifth, और यह हो जाएगा, six, तो आपनों का हों कास है कि आप घर पे इसको अच्छा से पढ़िएगा, कल के next video में मैं इसके बाद में बताऊंगा, तो ज्यादा detail clear हो जाएगा, तो आपनों जिरूर पढ़िके रखिएगा,